नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। फिर एक बार चीन ने कॉन्स्पिरेसी शुरू कर दी है। डोकलाम में अपनी सेना के संख्या बढ़ाने लगा है और भारत के आर्मी चीफ ने इस बात का खुलासा भी किया है कि हालांकि भारत जवाब देने के लिए तैयार है, लेकिन फिर भी चीन की कॉन्स्पिरेसी सामने आ गई है। डोकलाम से एक बड़ी बात सामने आई है, क्योंकि इसी डोकलाम विवाद में जब पिछली बार 2017 में 90 दिनों तक भारत की सेना और चीन की सेना आमने सामने थी तो एक बड़ा खुलासा हुआ था। वो खुलासा उस व्यक्ति के बारे में था जो अभी भारत जोड़ने की कोशिश में लगा हुआ है, जो यात्रा पर निकला है पूरे हिंदुस्तान में भारत को जोड़ने के लिए, जो बार-बार ये बात करता है कि भारत में भय का माहौल है, डर का माहौल पैदा हुआ है और यहां पर राज्य को राज्य से लड़ाया जा रहा है, यहां पर एक खास वर्ग जो है वो डर के साये में जी रहे हैं, देश में तानाशाही चल रही है, गरीबी और बेरोजगारी चरम पर है। उस व्यक्ति के बारे में उस समय एक ऐसी बात सामने आई थी जो पूरी congress के लिए शर्मनाक है, क्योंकि congress और खासकर Sonia Gandhi और Rahul Gandhi का चीन से जो कनेक्शन है वो धीरे-धीरे उसके बाद सामने आने लगा और ये कनेक्शन ऐसा है जिसे जानकर सुप्रीम कोर्ट भी आश्चर्य में पड़ गया था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट उसी सिस्टम का हिस्सा है जो congress ने बनाया है, इसलिए उस विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट आश्चर्य तो व्यक्त कर सकता है, लेकिन उसे फिर हाई कोर्ट की बात याद आ गई और उसने कह दिया कि ये मामला हाई कोर्ट में दायर करने के लायक है। इसलिए आश्चर्य के बावजूद उसको, उस मामले को आगे नहीं बढ़ाया गया। ये बात 2017 की है, जब 18 जून से लेकर जुलाई अगस्त में, यानी कि लगभग 90 दिनों तक डोकलाम में भारत और चीन की सेना आमने सामने थी। गतिरोध लंबा चला था क्योंकि ये विवाद ही कुछ ऐसा था। इस विवाद में बीच में एक बफर स्टेट के तौर पर जो हमारा भूटान है वही था, क्योंकि भूटान और भारत के संबंध बहुत बेहतर हैं। भूटान चीन के और भारत के बीच एक बफर स्टेट, यानी कि बीच का वो देश जो दोनों के सामने खड़ा है, दीवार की तरह उस भूमिका में रहता है। और चीन के साथ भूटान का संबंध इसी वजह से खराब है क्योंकि भारत के साथ बेहतर संबंध भूटान के माने जाते हैं। इसी बीच जब डोकलाम का क्षेत्र जो भूटान के अंदर पड़ता है, उसके बाद भारत का क्षेत्र आता है, वहां पर चीन का एग्रेशन दिखाई पड़ा, यानी चीनी सैनिक वहां पर पिकेट बनाने लगे। भूटान के पास इतनी ताकत नहीं है कि वो चीन का मुकाबला कर सके, लेकिन ये जो 2017 का भारत था वो नेहरू का भारत नहीं था कि तिब्बत पर चीन कब्जा करते रहे और नेहरू ये स्वीकार कर लें कि चीन का तिब्बत पर कब्जा होना जायज है, तिब्बत चीन का ही हिस्सा है। लेकिन इस बीच भूटान की तरफ जो चीन की सेना बढ़ रही थी उसमें बदले हुए भारत ने अपना भी ताकत दिखाई और भारतीय सेना भी भूटान के साथ जमकर खड़ी हो गई। दोनों के बीच तनातनी का माहौल रहा, 90 दिनों तक एक गतिरोध जारी रहा और जब 28 अगस्त को Bricks Summit होने वाला था उससे पहले ये गतिरोध खत्म हुआ था, क्योंकि चीन ने भी अपनी सेना पीछे हटा ली और फिर भारत सरकार ने भी अपनी सेना को पीछे हटाने का आदेश दे दिया। लेकिन इस बीच एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी देखी गई और वो कॉन्स्पिरेसी थी Rahul Gandhi की, क्योंकि जब 18 जून को यह विवाद शुरू हुआ था उसके बाद Rahul Gandhi और कांग्रेस पूरी तरह से सक्रिय हो गई थी। यह पहला बड़ा मामला था जिसमें चीन और भारत के बीच 2014 के बाद बड़ा गतिरोध दिखाई पड़ा था और उससे पहले जितने भी मामले भारत चीन के बीच होते थे उसको हैंडल करने के लिए Sonia Gandhi, Rahul Gandhi और पूरी कांग्रेस की टीम तैयार होती थी। लेकिन ये तो दूसरा स्तर था, क्योंकि इस समय सरकार कांग्रेस की नहीं थी, भारतीय जनता पार्टी की थी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। इसलिए अब कांग्रेस को लगा कि वो चीन को कैसे मुंह दिखाएंगे, वो क्या बताएंगे चीन को कि इस समय जो भारत की सेना डटकर खड़ी है, भूटान के साथ खड़ी है, वो क्यों खड़ी है और कांग्रेस इसमें क्या कर रही है। Rahul Gandhi, Sonia Gandhi की कांग्रेस क्यों नहीं इस मुद्दे को उठा रही है कि दो देशों के बीच के विवाद यानी भूटान और चीन के विवाद में भारत को क्यों पड़ना चाहिए। और उसी बीच Rahul Gandhi जुलाई में छुप छुपाकर रात के समय चीन के दूतावास पहुंचते हैं। ब्लास्ट होती है। बाद में एक खबर जब धीरे धीरे इसके बारे में जानकारी मिलती है कि चीन के दूतावास में रात में Rahul Gandhi क्या कर रहे थे, वो वहां पर क्या समझौता करने गए थे, कौन सी खुफिया सूचना लेकर गए थे चीन के राजदूतावास में, जहां दूतावास में वो बताने वाले थे कि कांग्रेस ने क्या किया, या फिर वो ये बताने वाले थे कि माफ कर दो क्योंकि इस माफी की जरूरत कांग्रेस को है। कांग्रेस और चीन के बीच जो समझौते हुए हैं उस समझौते के तहत 2014 के बाद congress के पास कोई ऐसी खुफिया सूचना है ही नहीं जो चीन को दे सके। इसी के लिए Rahul Gandhi वहां पर गए। कारण पता नहीं चला, लेकिन congress ने इस पूरे मामले को छुपाने की कोशिश की। कुछ दिन के अंदर ही ये खबर फैली, क्योंकि रात के अंधेरे में भी चीनी दूतावास जाने वाले के बारे में जानकारी एजेंसी के थ्रू मिल ही जाती है। आईबी हो, रॉ हो या फिर केंद्रीय सुरक्षा एजेंसी हो, हर को की नजर चीनी दूतावास पर तो रहेगी ही। और इसलिए जब Rahul Gandhi वहां से निकले उसकी जानकारी मिली और ये मीडिया में खबर भी चली। लेकिन congress ने बढ़ चढ़कर बताया कि ये खबर अफवाह है। गांधी नेहरू परिवार यानी Sonia Gandhi Rahul Gandhi को बदनाम करने की साजिश है, congress को बदनाम किया जा रहा है। और ये रणदीप सुरजेवाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी बताया कि ऐसी खबरें चल रही है, Rahul Gandhi से सवाल पूछे जा रहे हैं, लेकिन ये सवाल बिल्कुल गलत है। Rahul Gandhi चीनी दूतावास में नहीं गए थे, लेकिन खबर छुपी नहीं रही, क्योंकि चीनी एम्बेसी ने खुद ही इस बात को कंफर्म कर दिया कि Rahul Gandhi चीन के दूतावास में उनसे मिलने के लिए आए थे। और ये खबर छपी चीन के अखबार में, यानी सरकारी अखबार जो ग्लोबल टाइम्स है उसमें। ग्लोबल टाइम्स में साफ तौर पर यह बताया गया कि चीन के एम्बेसी में Rahul Gandhi गए, वहां पर दोनों के बीच यानी कि चीन के एम्बेसडर और Rahul Gandhi के बीच घंटों तक बात हुई, रात में पार्टी हुई और उसके बाद Rahul Gandhi वहां से चले गए। हालांकि ग्लोबल टाइम्स में यह बात नहीं कही जा सकती थी कि ये गए क्यों थे, सवाल तो उठा, लेकिन उस सवाल के साथ जवाब दूसरे स्तर पर दिया जाने लगा, क्योंकि Rahul Gandhi वहां गए थे इसकी जानकारी जब ग्लोबल टाइम्स में मिल गई, चीन की एम्बेसी ने कंफर्म कर दिया, तो congress बैकफुट पर आ गई। congress ने भी स्वीकार कर लिया कि Rahul Gandhi वहां पर गए थे। और फिर 10 जुलाई को Rahul Gandhi ने खुद ट्वीट किया। ट्वीट में उन्होंने कहा कि देश के बारे में और सीमा पर क्या हो रहा है उसके बारे में जागरूक रखना मेरी अपनी जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए उन्होंने भूटान के राजदूत से भी मुलाकात की, कई दूसरे congress के नेताओं से भी मुलाकात की जो नॉर्थ ईस्ट के थे, साथ ही उन्होंने पूर्व एनएसए से मुलाकात की और साथ-साथ में वो चीन के राजदूत से मुलाकात करने के लिए एम्बेसी में गए। लेकिन Rahul Gandhi की इस झूठ के पीछे पूरी वजह सामने आई, क्योंकि जो उन्होंने कहा था, कंफर्म किया था और जो लॉजिक दिया कि उन्होंने मुलाकात भूटान के राजदूत से भी की थी, उन्होंने मुलाकात सुरक्षा सलाहकार से भी की थी और चीन के राजदूत से भी की थी। इन सारे बातों में कॉमन क्या है, क्योंकि ये लॉजिक दिया जा रहा था चीन के दूतावास में जाने के पीछे के कारणों को बताने के लिए। क्योंकि अगर सीमा पर विवाद चल रहा है और Rahul Gandhi congress के इतने बड़े नेता हैं तो वो अपने पूर्व डिफेंस मिनिस्टर से बात कर सकते हैं, वो सरकार से अपील कर सकते हैं कि इसके बारे में उन्हें जानकारी दी जाए, वो नॉर्थ ईस्ट के दौरे पे जा सकते हैं, अपने नेताओं के साथ बात कर सकते हैं और इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। उन्हें जानकारी लेने के लिए चीन के दूतावास में जाने की जरूरत नहीं है। वहां पर तो चीन अपनी बातें करेगा और अपनी बातें बताएगा कि आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, क्योंकि चीन के साथ तो आपका पुराना रिश्ता है। ये खबर इसी तरीके की नहीं थी, क्योंकि इसके पीछे एक बड़ा कारण था। 2017 से पहले 2008 पर जाते हैं, जहां पर Rahul Gandhi और सोनिया गांधी चीन के दौरे पर भी गए और वहां पर एक एमओयू साइन हुआ congress पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के बीच। ये दोनों के बीच जो एमओयू साइन हुआ था, इसके बारे में किसी को ये जानकारी नहीं है कि उसमें किया क्या जाना था। दोनों पार्टियों ने अपने आप स्तर पर एक दूसरे के साथ डायलॉग के लिए ये एमओयू साइन किया था, लेकिन इसके ऊपर सवाल पर सवाल पूछे जा रहे थे कि आखिरकार जिस पार्टी की सरकार केंद्र में है उस पार्टी के साथ कोई दुश्मन देश के साथ कैसे समझौता किया जा सकता है। यह मामला बड़ा गंभीर था और अब तक congress इसका जवाब नहीं दे पा रही है, लेकिन जवाब दे या न दे जानकारी तो मिल ही जाती है। हालांकि इस एमओयू को लेकर सुप्रीम कोर्ट में भी याचिका दायर की गई। सुप्रीम कोर्ट में जब यह मामला पहुंचा तो वहां पर जजों ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि यह आश्चर्य की बात है कि जिस पार्टी की सरकार है उस पार्टी को उस देश के साथ समझौता करना पड़ रहा है जो दुश्मन राष्ट्र माना जाता है, जिसके साथ कई तरह के विवाद हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट उसी सिस्टम का हिस्सा था। 2008 में सरकार किसकी थी? वो थी congress की। इसके बाद जो पीआईएल दर्ज किए गए उस समय तक सुप्रीम कोर्ट में भी वही सिस्टम चलता था। इन लोगों ने एक स्मार्ट तरीके से congress से ये सवाल नहीं पूछे, नोटिस जारी नहीं की, बल्कि ये कह दिया कि ये मामला तो हाई कोर्ट में भी निपटा जा सकता है, इसलिए आप ये पीआईएल लेकर हाई कोर्ट में जाएं। हाई कोर्ट का रुख कोई अलग नहीं हो सकता है। हाई कोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट की तरह ऐसे ही गोल मटोल जवाब देके congress को बचाने की कोशिश करती रहे। लेकिन सवाल तो ये उठा ही कि आखिरकार उस एमओयू में क्या था, और उसके बाद जब ये मामला अचानक से सामने आया कि एक और चीन के साथ कॉन्स्पिरेसी की खबर congress के साथ है, और ये congress के साथ नहीं बल्कि सोनिया गांधी और Rahul Gandhi के साथ है। ये है राजीव गांधी फाउंडेशन का मामला, जिसको चीन की एम्बेसी से एक करोड़ बत्तीस लाख रुपए मिलते हैं। किस बात के लिए? क्योंकि दोनों के बीच, ये भारत और चाइना के बीच संबंध कैसे बेहतर होंगे उसके लिए स्ट्रेटजी बनाना, रिसर्च करना, तैयारी करना काम है आरजीएफ का, राजीव गांधी फाउंडेशन का। ये लीगल तरीके से ये बताया गया कि एक करोड़ बत्तीस लाख दिया गया है, लेकिन इसकी सच्चाई कुछ और है, क्योंकि पैसे और दिए गए थे, रकम और बड़ी थी, उसके बारे में जानकारी नहीं मिली क्योंकि वो हवाला के जरिए भी दिए गए थे। और ये सारा के सारे कॉन्स्पिरेसी तब पता चला जबकि इसके लिंक जुड़े, यानी कि 2008 राजीव गांधी का फाउंडेशन कांग्रेस और चाइना के साथ एमओयू, और फिर 2017 में जब डोकलाम में विवाद हुआ तो उस समय चीन की एम्बेसी में Rahul Gandhi का पकड़ा जाना, यानी Rahul Gandhi और सोनिया गांधी चीन के इशारे पे जो काम कर रहे हैं वो इस बीच भी देखने को मिला। चाहे गालवान की बात हो या तवांग में भारत और चीन के सेनाओं के बीच झड़प की बात हो, हर समय ये वही भाषा का उपयोग करते हैं जो चीन चाहता है। चीन यही चाहता है कि ऐसे मुद्दे पर भारत में अव्यवस्था, अराजकता का माहौल पैदा हो और उसमें महत्वपूर्ण भूमिका विपक्षी पार्टी ही निभा सकती है, जो कि कांग्रेस है। और कांग्रेस Rahul Gandhi और सोनिया गांधी की पार्टी है, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जिसमें Rahul Gandhi सोनिया गांधी के अलावा किसी और की बात सुनी नहीं जा सकती है। ये पूरी तरह से नेहरू गांधी खानदान की प्रॉपर्टी है और इसीलिए इन दोनों को चीन अपने ऊपर रखता है। चीन में तो सरकारें बदल सकती है, यानी राष्ट्रपति बदल सकते हैं, सरकार तो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की ही रहेगी। और ऐसे में एक लंबा समझौता किया गया है कि आज न कल सत्ता कांग्रेस की रहेगी, नहीं तो कांग्रेस विपक्ष में बैठी रहेगी। और ऐसे में सोनिया गांधी, Rahul Gandhi जैसे लोग, यानी कि नेहरू गांधी खानदान के लोग, उनकी हमेशा सहायता कर सकते हैं। और ये सारे की सारी कॉन्स्पिरेसी अब सामने आ गई है और फिर से डोकलाम में एक तरह से भारत और चीन की सेना आमने सामने आने वाली है। और अगर वैसे में Rahul Gandhi जुबान खोलते हैं तो उनसे ये सवाल किया जाना चाहिए कि आखिरकार रात के अंधेरे में चीन के दूतावास में जाकर आपने कौन सी खुफिया जानकारी चीन को भेजी थी, इसका जवाब उन्हें देना पड़ेगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।